हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल touchexam में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे कैंडिडेट जो यहाँ पर विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग से एफिलिएटेड कोई भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, उन सभी के लिए जिनका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो। आप इसको देखिए और पूरी वीडियो को समझिए। यहाँ पर जिन सभी का एडमिशन नहीं हुआ है उसके रिगार्डिंग ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिनका भी अभी एडमिशन नहीं हुआ है वो यहाँ पर फाइनली अपना एडमिशन ले पाए। तो चलिए क्या है अपडेट मैं आपको पूरी तरह से बताता हूँ। ये आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया था वो 31 अगस्त 2021 को निकाला गया था, ठीक है। यहाँ पर आपका जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट यानी कि फर्स्ट बार जो अप्लाई करने का डेट था वो 25 अगस्त 2021 रात 12 बजे तक था, यहाँ पर था, ठीक है, सेमेस्टर वन के लिए, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अपना अप्लाई किए होंगे वो यहाँ पर फाइनली अपना एडमिशन ले लिए होंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है इकतीस अगस्त को यहाँ पर नोटिफिकेशन निकाला जाता है फिर से कि यहाँ पर आपका जो पोर्टल है वो उसको फिर से रीओपन किया जाता है आपका एक एक सितंबर 2021 से, ठीक है। यहाँ पर एक सितंबर से 2021 से यहाँ पर फिर से आपका सेकंड बार यहाँ पोर्टल को खोला गया था और इसका जो लास्ट डेट था वो आपका 11 सितंबर 2021 रखा गया था, ठीक है। इसके बाद फिर यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट लोग कंप्लेन किए, पेरेंट्स लोग कंप्लेन किए और यहाँ पर एडमिशन कंप्लीट नहीं हुआ था, इसके लिए यहाँ पर यहाँ पर बहुत सारे लोग कंप्लेन किए। तो यहाँ पर डेट को जो है वो एक्सटेंड करके फिर एक और नोटिस निकाले, वो मैं नोटिस को आपको दिखला देना चाहता हूँ। ये देखिए, ये नोटिस है जो थर्ड बार में निकाला गया। ये जो नोटिस है आपका 8 सितंबर 2021 को निकाला गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपका करंट नोटिस है, ठीक है, जो भी आपका एडमिशन प्रोसेस चल रहा है उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर बता दें जो भी स्टूडेंट यहाँ पर 25 अगस्त 25 अगस्त 2021 तक जो अप्लाई किए थे, ठीक है, फर्स्ट बार में, उनका लास्ट डेट जो एडमिशन का था वो 10 सितंबर 2021 था, ठीक है। बट इसको एक्सटेंड करके यहाँ पर 18 सितंबर 2021 किया गया, ठीक है, जो कि आज यहाँ पर कंप्लीट खत्म हो गया। कल ही ये आपका डेट ये जो है वो खत्म हो गया, ठीक है। जो भी एडमिशन ले लिए होंगे उसके लिए अच्छी बात है, और जो एडमिशन नहीं लिए होंगे, ठीक है, उन सभी को मैं बता रहा हूँ, या फिर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ है, उन सभी को मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एडमिशन से रिगार्डिंग। नहीं तो एडमिशन आप नहीं ले पाएंगे, ऑफलाइन एडमिशन नहीं होता है, ये बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो 25 अगस्त 2021 तक अप्लाई किए थे उनका जो लास्ट डेट था वो आठ सितंबर सॉरी दस सितंबर रखा गया था, बट उसको बढ़ाकर अट्ठारह सितंबर किया गया था, आठ दिन यहाँ पर बढ़ा दिया गया था, जो कि कल आपका खत्म हो गया, ठीक है। आज यहाँ पर मैं देखिए आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर लास्ट डेट आपका वेरिफिकेशन और सर्टिफिकेट का है फर्स्ट मेरिट लिस्ट का, वो आपका तेरह सितंबर 2021 रखा गया था, जिनको यहाँ पर बढ़ाकर 22 सितंबर 2021 कर दिया गया। तो जो भी फर्स्ट मेरिट लिस्ट है यहाँ पर एडमिशन ले चुके हैं वो कॉलेज से कॉन्टैक्ट करिए, वहाँ पर जाकर 22 सितंबर 2021 तक अपना डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करवा ले, वहाँ पर रोल नंबर आपको मिलेगा, वो रोल नंबर ले ले, तभी आपका कंप्लीट एडमिशन होगा, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट नहीं है उस पर मैं वीडियो बना रखा हूँ कैसे आपको वहाँ पर जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है विदाउट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और टीसी का, वो भी आप मैं वीडियो बना दिया हूँ, ठीक है। यहाँ पर फिर बोला गया है जो क्लासेस है फर्स्ट मेरिट लिस्ट का, वो आपका जो है वो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट से जितने लोगों का एडमिशन हुआ है वो आपका 14 सितंबर से स्टार्ट होने वाला था, बट उसको भी बढ़ाकर सत्ताईस सितंबर 2021 कर दिया गया था, ठीक है। यानी कि 27 सितंबर 2021 आपका क्लासेस जो है स्टार्ट होने की कमिटमेंट की गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। आप देखिए कब से आपका क्लासेस होता है, ठीक है। कॉलेज से कॉन्टैक्ट करिए, क्लासेस ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा ड्यू टू कोविड वो आपको बता देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर फोर पॉइंट्स है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। जो आपका फोर पॉइंट है वो देखिए, portal will be closed on second application, ठीक है। अभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं वीबीयू से एफिलिएटेड जो भी कॉलेजेस में आपको अप्लाई करना है, जहां कहीं भी सीट खाली है। अगर गवर्नमेंट कॉलेज में सीट नहीं खाली है, एडमिशन आपको लेना है तो प्लीज़ आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए ताकि आपका एक साल बर्बाद ना हो। एज your wish, आपको जो पसंद आए मेरे तरफ से आप जो भी करना चाहे वो कर सकते हैं, बट मेरा कमिटमेंट है कि अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट नहीं मिल रहा है तो प्लीज़ आप यहाँ पर जो है प्राइवेट कॉलेज में भी अप्लाई कर दिए सिक्योरिटी रीजन के लिए कि सेकंड मेरिट लिस्ट में अगर मान लीजिए आपका नाम नहीं आता है तो फिर क्या होगा, आप सेकंड मेरिट लिस्ट से एडमिशन ले लेंगे, ठीक है। ये आपके लिए सिक्योरिटी रहेगा, नहीं तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा और फिर आपका एडमिशन में भी छूट सकता है, ठीक है। तो आपको बता दें जो यहाँ पर फर्स्ट मेरिट लिस्ट में अप्लाई किए थे उन सभी का अगर मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, ध्यान से सुनिएगा, उन सभी का अगर मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया तो वैसे कैंडिडेट क्या करेंगे, मेरा जो है मतलब मैं जो कर रहा हूँ वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या कि आप यहाँ पर जो है आप अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर उन्नीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस आप आज आज आपका लास्ट डेट है, आज आपका रात आठ बजे तक यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। मैं वीडियो बना दिया हूँ ताकि सभी लोग यहाँ पर पैसे वैसे ये नोटिफिकेशन बहुत पहले आया। फिर से मैं बता रहा हूँ जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, सिक्योरिटी के लिए आप यहाँ पर आपके लिए अच्छा रहेगा कि आप यहाँ पर लास्ट आज अप्लाई कर लीजिए ताकि आपका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए। ऐसा भी हो सकता है कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट में बहुत सारे स्टूडेंट का नाम लिया गया, उसका यहाँ पर सेकंड मेरिट में नाम नहीं लिया जाए तो आप छूट जाएंगे, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपके कॉलेज से कि वो कैसे वहाँ पर प्रिपेयर करते हैं मार्क्स, अपना मेरिट लिस्ट बनाते हैं, ठीक है। तो अच्छा रहेगा कि आप अप्लाई कर दीजिए अगर आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है। ये आपको बता दें सेकंड मेरिट लिस्ट का आपका लास्ट डेट आज है, ठीक है, लास्ट डेट आज है, ध्यान रखिएगा इस बात का। आपको यहाँ पर अप्लाई करना है तभी आपका यहाँ पर एडमिशन हो सकता है, ठीक है। अगर लेट करेंगे तो प्रॉब्लम में भी आपको हो सकता है। उसके बाद आपको बता दें publication of merit second merit list, ठीक है, यानी कि आपका ये आज ही उन्नीस तारीख सितंबर को क्लोज हो जाएगा, आज रात बारह बजे तक या आठ बजे शाम तक, ठीक है। कंप्लीटली यहाँ पर नोटिफाई नहीं किया गया, पर बारह बजे रात तक यहाँ पर खुला रहेगा। जितना जल्दी हो सके आप अप्लाई कर लीजिए अगर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, सिक्योरिटी रीजन के लिए, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो और मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाए, ठीक है। तो सेकंड मेरिट लिस्ट आपका जो चौदह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को आना था वो आपका ये डेट गलत है, आपका जो आएगा वो तेरह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। तो यानी कि जो आज अप्लाई करेंगे सेकंड मेरिट लिस्ट में, जिनका नाम सेकंड मेरिट लिस्ट में आ जाएगा, कॉलेज की तरफ से अप्रूवल मिल जाएगा, वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर तेरह सितंबर दो हज़ार इक्कीस से अपना मेरिट लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मेरिट लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। अब ये लोग मेरिट लिस्ट आपका तेरह सितंबर को आ गया, और यहाँ पर जो आपका डेट ऑफ एडमिशन रहेगा वो आपका 16 तारीख था पहले, पर ये डेट नहीं, आपका 24 सितंबर, सॉरी 24 सितंबर यहाँ पर ये गलती कर दिया। देखिए यहाँ पर जो है ये आपका 9 होगा यहाँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये गलती है यूनिवर्सिटी के नोटिफिकेशन की तरफ से, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है यहाँ 9 सितंबर, सितंबर में अप्लाई करना है तो अगस्त कहाँ से होगा, ये आपका कंप्लीट बात है, ठीक है। तो 16 सितंबर 2021 को आपका यहाँ पर लास्ट डेट रखा, एडमिशन स्टार्ट रखा गया था, बट अब जो है आपका 24 सितंबर 2021 से आप एडमिशन अपना ऑनलाइन ले सकते हैं, अपना एडमिशन पेमेंट कटवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट डेट आपका एडमिशन का रहेगा वो आपको बता दें 29 सितंबर 2021 तक, यानी कि बता दें जो भी स्टूडेंट यहाँ पर आज अप्लाई करेंगे, यानी कि सेकंड मेरिट लिस्ट में जो भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा वो सभी यहाँ पर उनतीस चौबीस तारीख से लेकर 29 सितंबर तक लास्ट यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर सेकंड मेरिट लिस्ट की बात रही, ठीक है, तो सेकंड मेरिट लिस्ट में भी आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में अगर सीट खाली बचता है, जो भी कैंडिडेट एडमिशन नहीं लेते तो वहां से उठाकर आपको सेकंड मेरिट लिस्ट में दे दिया जाएगा, आपको सीट अगर खाली बचेगा तब। बट आपको बता दें अगर आपको मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया तो सिक्योरिटी के लिए आपके लिए बता दें, आप अभी टाइम है, आज भर आपके पास टाइम है, रात 12 बजे तक आप अप्लाई कर दीजिए, ताकि आपका देखिए अभी आपका दो सौ रुपये बर्बाद होगा। अगर आप यहाँ पर नहीं अप्लाई करते, किसी कारणवश छूट जाता है, तो फिर आपको फिर वेट करना पड़ेगा और एडमिशन में मे बी प्रॉब्लम हो जाएगा। इसके लिए अप्लाई करते रहिए, एक कॉलेज नहीं दो तीन कॉलेज में अप्लाई करिए ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। उसके बाद बता दें यहाँ पर 8 में है क्या, लास्ट डेट ऑफ वेरिफिकेशन, यानी कि आपका एडमिशन 29 सितंबर को क्लोज हो जाएगा। जो भी सेकंड मेरिट लिस्ट में अप्लाई करेंगे, यानी कि आज तक जो अप्लाई करेंगे 19 सितंबर तक, उन सभी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो पहले करवाना था वो 28 सितंबर तक, बट यहाँ पर आपको डेट जो दे दिया आज 10 अक्टूबर तक, ठीक है, यानी कि दस अग-, चार, सॉरी, चार अक्टूबर तक यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करवा सकते हैं कॉलेज कैंपस पर, ठीक है। इसके बावजूद कोई तरह का दिक्कत होता है आप यहाँ पर कंप्लेन कर सकते हैं। ये नोटिफिकेशन जो है अजय शर्मा, अजय कुमार शर्मा जो नोडल ऑफिसर हैं फिलहाल में अभी VBU के, उनके तरफ से निकाला गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर से मैं बता रहा हूँ, जो कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक है, यानी कि उनका नाम नहीं आया, वो सभी लोग मेरे कहने के अनुसार आप यहाँ पर सेकंड मेरिट जो अभी एडमिशन के लिए पोर्टल खोला गया है, जो कि आज आपका 19 सितंबर तक लास्ट डेट है, ठीक है, आप अप्लाई कर दीजिए ताकि आपको अगर बता दें फर्स्ट मेरिट लिस्ट है आपका अगर सिलेक्शन नहीं होता है तो अगर आप यहाँ पर सेकंड अभी अप्लाई कर देंगे तो मे बी यहाँ से आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है, तो आपका एडमिशन ईजिली हो सकता है, ठीक है। तो फिर से ध्यान रखिएगा, लास्ट डेट आज है सेकंड एडमिशन के लिए आप ले सकते हैं। फिर आपको बाद में यहाँ पर पोर्टल खोला जाएगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं खोला जाता है तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा और फिर यहाँ पर एडमिशन में आपको प्रॉब्लम हो सकता है। इसके लिए मैं कहूँगा दो सौ रुपये आपका बर्बाद हो रहा है तो प्लीज़ आप अप्लाई कर दीजिए एज सुन एज पॉसिबल। आज रात तक यहाँ पर बता दें, फिर से फिर से मैं बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, आज यहाँ पर रात में आप अप्लाई कर सकते हैं रात बारह बजे तक, ठीक है, उसके पहले अप्लाई कर लीजिए, यहाँ पर पोर्टल क्लोज कर दिया जाएगा और फिर इसका एडमिशन जो होगा वो पूरी तरह से आपका चौबीस सितंबर से होगा। आप वहाँ पर जैसे ही आपका मेरिट लिस्ट आता है मैं वहाँ पर आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा वीडियो बनाकर, ठीक है। तो Thanks For Watching, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं जो भी कैंडिडेट का यहाँ पर एडमिशन नहीं हुआ है। Have a nice day.